आज भारत तेजी से तरक्की की रहा पर अग्रसर है और तक्निकी की छेत्र में वल्ड में अपने जंडे गाड रहा है लेकिन एक हजार साल पहले का भारत आस से बहुत अलग था अलग तरहें की जिंदिगी थी एक हजार साल पहले तेज रासानिक रंगों की कमी के बावजूत प्राकर्तिक वनस्पती रंग चमकीले लाल हरे पीले रंग के साथ मजबूत और प्रसन रंगों की एक श्रंखला पैदा करते थे बिना बटन वाली दुनिया थी जिसका अभी तक अविश्कार नहीं हुआ था कपड़े अभी भी क्लैप्स और पेटी से बंदे हुए थी जीवन छोटा था समूदाय आम तोर पर छोटे और आपस में जुड़े हुए थी जिन में लोग गाउं और बस्तियों में रहती थी घर आम तोर पर साधारन होते थे जो लकड़ी छपर और मिवेशी और डब्बे से बनाए जाती थी अकसर उन आधुनिक सुविधाओं का अभाव होता था जिने हम आज अपनी जिन्दगी में जरूरी मानती हैं बहुत शांती होती थी प्रदूशन रहित भारत कच्चे मिट्टी के मकान दीवारों पर भी मिट्टी और गोबर का लेप होता था जिसमें गर्मी में अंदर से ठंडा और सर्दियों में गरम रहता था आज की तरह से उची बिल्डिंग नहीं होती थी जिससे सनलाइट सीधे घरों के अंदर पहुंचती थी जो बिटामिन डी का अच्छा स्रोत है पेड़ पौधे इतने की गरमी आज कल की तरहें जादा नहीं थी बच्चे और पुरुष आम तोर पर नाम मातर के लिए कपड़े पहनते थी बच्चे गुरुकूल में और रिशियों के आश्रम में सिक्षा ग्रहन करते थी और एक अच्छे इंसान बनकर निकलते थे जो शान्त और योगे होते थे दूसरों को गिरा कर आगे निकलने में यकी नहीं रखते थे बुजुर्गों की बास सुनी जाती थी ये वो वक्त था जब अंग्रेश तो भारत के बारे में जानते ही नहीं थे भारत में अपार संपदा के भंडार थे बैलगाडियों से ही लोग सफर करते थे इसलिए प्रदूशन का तो सवाल ही नहीं इनसान करी वुटियों से ही ठीक कर देते थे लोग घर के बाहर पेड़ों के नीचे सोते थे फ्रेश एर मिलती थी और सूरज की पहली किरण आने से पहले ही भोर में उठ जाते थे महिलाएं काम पर लग जाती थी पुरुष काम पर निकल जाते थे नेचुरल चीजों को सौंदर प्र जानवरों को बहुत प्यार से रखते थे घर का फ्रेश दूद पीते थे महिलाएं हाथ से बने सुन्दर आबुशन पहनती थी खाना बनाने के लिए मिट्टी के बरतनों का इस्तिमाल होता था फूल फल के रक्ष घर में ही होते थे लोग बहुत महंतिल होते थे दूर तक पैदली यात्रा कर लेते थे महिलाएं घरों में आप आसपास की महिलाओं के साथ नाज गा कर अपना मनुरंजन करती थी मर्द जब काम से लोट आते थे तो पत्थर से बनी गोटियों से पत्थर पर ही लाइन खीच कर उन से अपना गेम बना कर खिलती थी खेतों से भी फल फूल अनाज एकदम शुद मिलता था क्योंकि मिलावट के लिए कोई हानीकारिक और वरक नहीं सिर्फ गोबर से बनी खाद ही प्रयुक्त होती थी लोग पैरों में चपल जूते की जगए लकडी की बने खडाओं पहनते थे जो लोग समझते हैं कि अंग्रेज भारत आये तब हमने विकास किया लेकिन उन्हें भारत के प्राचीन मंदिर और भारत की प्राचीन इमारतों की तरफ देखना चाहिए ये है भारत का ब्रदेश्वर मंदिर इसकी टेकनोलोजी देखिए खुबसूर्ती नकाशी देखिए इसका भारी गुम्मत देखिए ये मंदिर दो मंजिला पर इस्तित है ये भारत की सबसे अखंडलिंग मूर्तियों में से एक है शिखर एक्यूल पॉलिक गुम्मत 25 टन क अश्ट कोणी है और ग्रेनाइट का एक ही ब्लॉक पर टिका हुआ जिसका वजन 80 टन है सोचिए इतना भारी वजन का पत्थर इतने ऊपर कैसे पहुचाया गया होगा उस समय कौनसी टेकनोलोजी ने काम किया होगा एक हजार साल पहले जबकि किसी मशीन का विकास नहीं हु सोचिए कौन सी टेकनोलोजी रही होगी यह अविरल जल्दारा बिना किसी पंप के बहती रहती है इसमें कौन सी टेकनोलोजी लगाई होगी हमारे पूरवजों ने यह भारत के प्राचीन 1000 साल पहले के मंदिर सोचिए बिना किसी मशीन के सिर्फ छेनी और हतवरी का कमाल है कितने खुबसूरत मंदिर बना दी है हमारे पूरवजों ने सिर्फ छेनी और हतवरी से यानि कि 1000 साल पहले भी बिना किसी एडवांस टेकनोलोजी के बिना किसी खास मशीन के यह देखिए आपको जो डमरू दिखाई दे रहा है यह लकडी का नहीं फोस पत्थर पर उकेरी गई खुबसूरत प्रतीमा हैं सिर्फ चैनी और हतवरी का कमाल है एक हजार साल पहले हमारे पूरवज कितने योग हुआ करते थे यह इसका परणाम है